नमस्कार दोस्तों मैं आपका होश ड्रक्टर संजेग गुपता हमारी यूटूब चैनल डी आरेसके जी नेचरल लुप्यार में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम जानेंगे कफ के बारे में कफ रोग बहुत ही परसान करने वाला रोग होता है उसके बारे में जानेंगे यह बच्चों को भी बहुत ज्यादा परसान कर देता है जैसे आईवेर्द में वात पीत कफ के बारे में जाना जाता है इसी तरह आज हम जानेंगे वह ही हम कफ रोग करते हैं, कफ रोग फेफड़ा और गले से रिलिटेड होता है, जो कि दिमाग पे सीर पे बहु ज़्यादा असर डालता है, दोस्तो तो इस कफ रोग को ठीक करने के लिए हमारे पास अनेको घरलू नुकसे हैं, जिसमें से कुछ नुकसे मैं आपको बता रह पफार हार्ट से रिलेटेड एक फैफरब से रिलेटेड गल्य से रिलेटेड तथा मांड माली रोग आ जाते हैं तो इसलिए हमें कफ करकना हैं जब हमारा वार पीट कफ यह तीनों बाइलेंस मणाता है तो हमारे पास रोग नहीं आते हैं, हम बीमार नहीं पड़ते हैं, स्वास्त से बड़ा धन कोई नहीं है अगर आपके पास सब कुछ है और स्वास्त नहीं है तो सब कुछ बेकार होजाता है इसलिए दोस्तो कफ रोग को नॉर्मल करने के लिए इसे कंट्रोल करने के लिए आपको कोई ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है दोस्तो मैं इसका नुक्सा बता देता हूँ अगर आप इसे लेते हैं तो आपका कफ रोग नॉर्मल रहेगा यह जरूरी नहीं है कि आप इसे कफ रोग होने पर ही ले, आप इसे नौर्वल भी ले सकते हैं, तो दोस्तों आपको करना क्या है, करना यह है कि आपको सहद का उप्यों करना है, जी देशी सहद, अगर उरिजिनल सहद मिल जाता है, तो बहुत ही फायदमन्द होता है, और लासन का परियोग करते हैं, दोस्तों लासन को आप दवाई के तोर पर ले सकते हैं, कुछ लोग होते हैं जो लासन का परियोग नहीं करते हैं, तो मैं उनसे बिंती करूँगा, कि अगर लासन नहीं लेते हैं, तो हमारे दवाव में लासन ना ले, लेकिन दवाई के तोर प बीज के पावडर, तुलसी पीज लाना है उसका पावडर खुद बनाना रही है में मातर आपको बता रहता हूँ कितनी मातरा में कितना क्या दोस्तो इसके साथ मैं कौत अब ही तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किरीब पर उसे सब्सक्राइब कर दें साथे बेल आइकन को ड़ाँ दें ताकि आने वाली हमारी सारी वीडियो आपको आसानी से मिल सके और आपके स्वास्त को ठीक रख सकें तो दोस्तों आते हम नुक्से के बारे में तो नुस्के में आपको करना क्या है पचास कराम देशी सहद लेना है जो बढ़िया हो और उसमें पचास कराम साफ किया हुआ लासन लेना है लासन को मिक्सी में खुब बढ़िया से पीस देना है बारी कर देना है कम पतला कर देना ह साथ में तूलसी के बीज लेने हैं और उसे पीस कर कपड़ें से चान लेजिए और उसमें से एक गराम पाउडर लेना है यानि कि पचास गराम सहद, पचास गराम लहसन और एक गराम तूलसी बीज के पाउडर तीनों को जब आप मिक्स कर देंगे तो एक चटनी सी बन जाएगे, आप उसे एक काच के बरतन में रख लेजिए और उसे थोड़ा-थोड़ा करके सुबह साम आप चाट कर खाई, कम से कम यानि कि उसकी जो मातरों आपकी एक गराम तो होनी चाहिए, एक गराम से तीन गराम तक आप कोई नुकसान नहीं करेगा, लेकिन कम से कम एक गराम आपको लेना है, तीन गराम लेने की जुरूत नहीं पड़ती है, अगर आप एक से दो गराम लेते हैं, तो आपको बहुत फायदामन रहेगा, दोस्तों जब आप इस चटनी को लेंगे, तो आपके जितने भी कफ रोग हैं, वो सारे ठीक हो जाएंगे, फेफड़े के रोग ठीक हो जाते हैं, गले के रोग ठीक हो जाते हैं, खासी, सरदी, जुकाम, यह बुखार, यह सब ठीक हो जाता है, क्योंकि सहद, लहसन, यह सब आईवेर्द में, देशी में, घरेलू नुकसे में होता है जिनका कोई side effects नहीं होता है कि दोस्तों इससे आप सुबह साम ले सकते हैं कुछ दिरे help वारा आप गुरूने पानी पी सकते हैं इसके साथ अग्र आप इसे बच्चो को दें अगर बच्चो को दिया जाता है तो थोड़ी मतेर में जाता है, उन्हें चटाया जाता है, उमर के हिसाप से देना, छोटा बच्चा है तो साहः चटाते हैं इस दिए थोड़ा बच्चा बढ़ा है、 2 साल, 3 साल, 4 पाद साल, बीस्टाप MARK दे सकते हैं, यानि 12 साल तक के बच्चे को कम से कम आधा गराम देना है, आधा गराम से फालतू ना दे, सुबह साम आधा गराम, सुबह आधा गराम साम दे, तो एक गराम हो जाता है, तो जो छोटे बच्चे होते हैं, 12 साल के जो नीचे के बच्चे हैं, उनकी जो मातरा होती आधा ग्रम से 1 ग्रम के बीच मोती है 비्यूमस जो छोटे बच्य होते हैं उन्हें one Gupta अगर आप उन्हें देंगे तो अने सीने से जो घराट की आवाज की जो सीने में घरघर की आवाज की आवाज आती है और भी नहीं की आएगी सांस लेने में दिकत नहीं होगी, खांसी, सर्दी, युकाम, बुखार से बचे रहेंगे, बच्चे की इम्मुनिटी पावर बढ़ जाती है, यहां तक कि बच्चे का हाट भी मजबूत हो जाता है, बड़े का भी हाट मजबूत होगा और बच्चों का भी हाट मजबूत होता कुछ बच्चे डरते हैं, जल्दी डर जाते हैं, उन बच्चे के लिए यह चट्मी बहुत ही फाइदेमंद होती है, इन्हें आप नॉर्मल बच्चों को भी दे सकते हैं, जिससे बच्चे की इम्मुनिटी सकती बढ़ जाती है, रोगों से लड़ने की छमता बढ़ जाए या नुकसंदायक नहीं है, कहीं ने कहीं फाइदेमंद करेगा, इम्मुनिटी पाउर तो बढ़ाएगा बढ़ाएगा, तो मैं यही आपसे उमिद रखता हूँ कि आप आज ही इस नुकसे को त्यार कीजिए, और अपने बच्चे को दीजिए, आप स्वयम लिजिए और इ इसी तरह की परसानी हैं इस वीडियो से रिलेटेड तो आप मुझसे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी यह कमेंट्स करके जरूर बतलाएं और इस वीडियो को सेयर करें ताकि और लोग भी इसका फायदा उठा सकें, दोस्तों स्वस्त रहे बेस्त रहे मस्त रहे नमस्कार दोस्तों फिर मिलते हम अगले वीडियो के सब